नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Maharashtra की राजनीति में भूचाल आ चुका है, क्योंकि जिस तरीके से शिवसेना और एनसीपी ने गठबंधन किया था और कांग्रेस भी इसमें शामिल थी, महाआघाड़ी की सरकार कहा जाता है। और ये कहा जा रहा था खुद उद्धव ठाकरे और शरद पवार की तरफ से कि इस गठबंधन को अब कोई नहीं तोड़ सकता। महाराष्ट्र में एक अच्छे पद को लेकर उद्धव ठाकरे जो मुख्यमंत्री बने हैं, सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस और एनसीपी की बदौलत ही बने हैं, क्योंकि अगर उनका साथ उन्हें ना मिल पाता तो उद्धव ठाकरे का मुख्यमंत्री पद धारण करना कहीं ना कहीं भारी पड़ सकता था, क्योंकि इन पर भारतीय जनता पार्टी काफी हावी हो रही थी। लेकिन जब ढाई ढाई साल की बात चली थी तो उस वक्त उद्धव ठाकरे और देवेंद्र फडणवीस राजी नहीं हुए थे, दोनों अलग-अलग विचारधाराओं पर चल रहे थे, जिसके तहत सालों पुरानी दोस्ती तोड़नी पड़ी थी उद्धव ठाकरे को, यानी कि भारतीय जनता पार्टी से नाता तोड़ना पड़ा था और उनको एनसीपी और कांग्रेस का साथ देना पड़ा था। और जिसके तहत ये कहा जा रहा था कि एनसीपी शरद पवार को भी फायदा होगा, कांग्रेस सोनिया गांधी को भी फायदा होगा। लेकिन यहाँ पर आपको ये बता दें कि अब इस गठबंधन पर कहीं दरार पड़ती हुई दिखाई दे रही है और ये दरार छोटी-मोटी नहीं, बड़ी दरार दिखाई दे रही है। यहाँ पर खुद शरद पवार और उद्धव ठाकरे एक मुद्दे पर सहमति जताते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। सबसे पहली बात, जो भीम कोरेगांव का मामला चला था, जहां पर उद्धव ठाकरे इस मामले को केंद्र सरकार के अधीन देना चाहते थे, लेकिन शरद पवार इसके लिए राजी नहीं थे। और वहीं पर ये मामला अभी लंबा खिंचता चला जा रहा है, जहां पर उद्धव ठाकरे और शरद पवार की नाराजगी तो दिख रही है, वहीं एक और मुद्दा शामिल हो चुका है इनकी नाराजगी को लेकर। तो यहाँ पर महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे अपना रंग बदल रहे हैं धीरे-धीरे। जहां पुरानी दोस्ती तोड़ी थी कि महाराष्ट्र में वो अपनी सत्ता कायम कर चुके, लेकिन अब यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि उनको वही दोस्ती कहीं ना कहीं प्यारी फिर से दिखाई दे रही है। यहाँ पर आपको बता दें कि फिर से नागरिकता संशोधन कानून, npr और nrc को लेकर फिर से चर्चा चल रही है और यहाँ पर ना तो शरद पवार की सहमति बन रही है, ना तो उद्धव ठाकरे की सहमति बन रही है। यहाँ पर उद्धव ठाकरे ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि nrc से मुस्लिम समुदाय के लोगों को ही नहीं, वहां पर रहने वाले आदिवासियों को भी परेशानी होगी, क्योंकि उन्हें भी दस्तावेज दिखाना होगा। लेकिन npr से कोई भी परेशानी किसी को भी नहीं होगी। तो npr के समर्थन में उद्धव ठाकरे हैं और उन्होंने कहा है कि यहाँ पर npr से मुझे कोई खतरा नहीं है, ना ही महाराष्ट्र की जनता को खतरा है। लेकिन शरद पवार इससे उल्टा बोलते हुए नजर आ रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर npr के तहत अगर आपको दस्तावेज दिखाने हैं तो nrc में भी वही काम किया जाएगा, वहां भी दस्तावेज दिखाने हैं, नागरिकता साबित करनी है। दस्तावेज अगर आपके पास नहीं है तो फिर सवाल खड़े होंगे।
असम की उन महिलाओं को देख लीजिए जो अब एक मामला सामने आ रहा है जिनकी नागरिकता पर सवाल उठ चुके हैं, जहां पर लगातार विरोध दिखाई दे रहा था, वहीं पर अब एक और यहां पर उदाहरण आ चुका है कि उस महिला को बार-बार अपनी नागरिकता साबित करनी है, दस्तावेजों को लेकर सवाल खड़े किए गए हैं। वहीं हैदराबाद में एक और व्यक्ति का मामला सामने आया था जिसकी नागरिकता पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर सिर्फ शरद और उद्धव ठाकरे का मामला नहीं है, यहाँ पर उन तमाम नागरिकों का मामला सामने आता है जिन्हें अभी भी नागरिकता साबित करनी है। तो अब ऐसे में मुद्दा कोई भी हो, npr, nrc, दस्तावेज तो दिखाने ही है। अगर दस्तावेज दिखाने पे अगर मुस्लिम समुदाय को परेशानी है तो आदिवासियों को भी परेशानी है, क्योंकि उनके पास भी दस्तावेज ना होना भी देखा जा सकता है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के पास दस्तावेज हो, क्योंकि पुराने दौर से और किस तरीके से उनका रहन सहन है उन पर भी निर्भर करता है। तो आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।